ये 121 लोग।
बहुत है, अभी तो एक बड़ा नाम आ गया,
कौन सा बड़ा नाम?
अभी पूरा चल रहा है पूरे देश में। <laughs> ऐसा है कि भाई हमारे जैसे मिडिल क्लास लोग जो नौकरी कर कर जीते हैं उनके पीछे ईडी लगती है, सीबीआई लगती है, लेकिन मैं डरा नहीं हूँ। मैं जेल में चला गया, मैं सरेंडर नहीं हो गया, मैं शिंदे के साथ भागकर मैं पाला नहीं बदला। मुझे भी ऑफर थी हमारे जैसे लोगों को, पाला बदलिए, हमारे साथ आइए, सबके
आपको कितना पैसा ऑफर किया गया था?
हमको कोई खरीद नहीं सकता, ये प्रॉब्लम है। पैसे से खरीदने वाले हम लोग नहीं हैं, क्योंकि हमारी जो पूरी ज़िंदगी है वो बाला साहब ठाकरे जी के साथ गई है, जो कभी पैसे से खरीदे नहीं जाती। जो हमको मिला है उनके साथ वो इतना है, उसकी तुलना पैसे में नहीं होती।
लेकिन आपको अपनी जान का खतरा है, आपने आरोप लगाया है एकनाथ शिंदे के बेटे पर, उन्होंने आपको, आपके लिए सुपारी दी है।
देखिए, अब तक तो कभी मैंने इस प्रकार के आरोप नहीं किए थे, मैं डरने वाला आदमी नहीं हूँ। लेकिन मुझे मेरे नेता ने कहा, उद्धव ठाकरे जी ने, ये जानकारी है, ये जानकारी उनके पास भी गई और भी कुछ लोगों ने आकर बताया कि कुछ चल रहा है, कुछ हो रहा है, कुछ होने वाला है। तो मेरा काम बनता है कि ये पुलिस को या इस राज्य के गृह मंत्री को अवगत करे कि ये ये इन्फॉर्मेशन मेरे पास आई है, आप देख लीजिए। बस इतना ही किया।
लेकिन देवेंद्र फडणवीस तो होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा कि ये बयान संजय राउत ने सनसनी फैलाने के लिए दिया है।
देवेंद्र फडणवीस का एक बयान है, बहुत गैर जिम्मेदारा बयान है। राज्य के गृह मंत्री ने इस प्रकार के बयान नहीं देने चाहिए। आप जांच करिए, इस प्रकार के बयान से आपकी प्रतिष्ठा कम हो जाती है।
एक और रूलिंग पार्टी के मिनिस्टर हैं दीपक आचरेकर, उन्होंने कहा कि अगर इस तरह की बातें करेंगे संजय राउत तो इनको फिर से जेल भेज देंगे।
हाँ, वो अभी यही तो कहा ना, उनको लगता है कि न्याय व्यवस्था उनके रखेल बन गई है, इसलिए तो कहा गया ना कि मैं उनको जेल भेजूंगा, मैं उनको जेल भेजूंगा। उनके बाप का है क्या न्यायालय? अब मुझे बताइए, इस प्रकार से अगर एक मंत्री बयान देता है तो उसका मतलब कानून और न्याय व्यवस्था आप जेब में लेकर घूम रहे हो और जनता को, जनता को गलत, गलत संदेश दे रहे हो। और हिम्मत है तो डाल दीजिए, एक बार कोशिश की है, हाँ आ गए वापस बाहर, हंसते हंसते गए और उसी मिजाज में बाहर आ गए हम।
डाला था ना आपको तो कई दिन जेल में रखा।
हमने रोना नहीं किया कि अरे हमको क्यों डाला जेल में, ठीक है आपकी मर्जी है, आपने डाल दिया, अदालत ने छोड़ दिया, आ गए और वापस लड़ना शुरू कर दिया।